पिछले वर्ष अगस्त के बाद सिटी में यह स्थिति थी कि हर गली मोहल्ले में पॉजिटिव मरीज मिलने लगे थे। जिस भी गली में मरीज मिलते थे उसे सील कर दिया जाता था, लेकिन इस बार एरिया सील नहीं किया जा रहा है। जबकि हालात ये है कि हर गली मोहल्ले में पॉजिटिव मिल रहे हैं। इसे मंगलवार को प्राप्त हुई रिपोर्ट ने भी पुख्ता कर दिया है। 24 घंटे के भीतर की गई जांच में जिले में कुल दो लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। सोमवार की तुलना में यह संख्या 290 अधिक है। 24 घंटे के भीतर जिले में तेरह लोगों की जांच की गई। दरअसल सरकार द्वारा जारी किए गए निर्देश के बाद टेस्टिंग बढ़ा दी गई है। इसमें सिटी में 1921 और ग्रामीण में छह लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। अब तक सिटी में ही अधिक संक्रमित मिल रहे थे, लेकिन अब ग्रामीण भागों में भी वायरस ने जोर पकड़ लिया है। जबकि डॉक्टरों का मानना है कि टेस्टिंग बढ़ने से हर दिन संक्रमित मरीजों की संख्या और बढ़ सकती है, यानी अब स्थिति बिगड़ने लगी है। यही वजह है कि सावधानी और सतर्कता बेहद जरूरी हो गई है। मरीजों की संख्या बढ़ने के साथ ही हर दिन रिकवरी रेट भी घटता जा रहा है। हालांकि ठीक होने वाले मरीज भी अधिक ही है, लेकिन अचानक पॉजिटिव लोगों का फ्लो बढ़ने से रिकवरी रेट संभल नहीं पा रहा है। 24 घंटे के भीतर जिले में एक हजार पंचानवे लोगों की छुट्टी दी गई। वहीं अब तक कुल संख्या एक लाख इक्यावन हजार नौ सौ सत्रह हो गई है। इस वजह से रिकवरी रेट छियासी दशमलव बासठ फीसदी पर पहुंच गया है। जिले में 18 मरीजों की मौत हो गई है। वहीं अब तक कुल मरने वालों की संख्या चार हजार चार सौ उनबे तक पहुंच गई है। फिलहाल अठारह हजार नौ सौ अस्सी एक्टिव केस है। इनमें सिटी में पंद्रह हजार पाँच सौ नौ और ग्रामीण में तीन हजार चार सौ इकहत्तर का समावेश है। अब तक जिले में कुल तेरह लाख निन्यानवे हजार छह सौ ग्यारह लोगों की जांच की जा चुकी है। फिलहाल सिटी में करीब 20 प्रयोगशालाओं में कोरोना की जांच की जा रही है। इनमें 5,915 नमूनों की जांच की गई। इनमें एक हजार उनबे रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जबकि 3,127 एंटीजन टेस्ट में महज 101 रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। एम्स की लैब में एक हजार छप्पन और मेडिकल में एक हजार तीन सौ बयानवे मरीजों की जांच की गई है, जिसमें क्रमश चार सौ चौवालीस व तीन सौ इक्यालीस रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। डॉक्टरों की माने तो वायरस तेजी से फैलने का ही नतीजा है कि अधिकाधिक लोग संक्रमित हो रहे हैं। बीमारी से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क अनिवार्य है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।